हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका total box office collection में। आज हम बात करने वाले हैं god father फिल्म की, जिसे लेकर फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम यहां हर रोज़ आपके फेवरेट स्टार्स और उनकी आने वाली नई मूवीज से जुड़ी जानकारियां लाते रहते हैं। chiranjeevi की much awaited film God father का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इस फिल्म में salman khan का भी एक स्पेशल रोल है। कुछ दिन पहले ही chiranjeevi और salman khan पर फिल्माया गया गाना थार मार रिलीज किया गया था, जिसे कमाल का रिस्पांस मिला। अब god father का ट्रेलर रिलीज किया गया है, जिसे काफी पसंद किया जा रहा है। ट्रेलर में दिखाया गया है कि chiranjeevi का किरदार ब्रह्मा बेहद पॉपुलर है, लेकिन राजनीति की दुनिया में उसके बहुत सारे दुश्मन भी हैं। chiranjeevi अपने इन दुश्मनों से लड़ने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन मज़ा तो तब आता है जब सीन में salman khan की एंट्री होती है। दुश्मनों संग chiranjeevi की लड़ाई में सलमान उनकी मदद करते हैं। वह chiranjeevi को अपना बड़ा भाई मानते हैं। ट्रेलर काफ़ी कमाल का है। फिल्म में हाई ऑक्टेन स्टंट और एक्शन सीन होंगे, जिनकी झलक हमें ट्रेलर में दिख गई है। गॉडफादर में नयनतारा और सत्यदेव भी हैं और यह फिल्म 5 अक्टूबर को थिएटर्स में रिलीज होगी। गॉडफादर एक्टर मोहनलाल की मलयालम फिल्म लूसीफर का तेलुगु रीमेक है। इसे मोहन राजा डायरेक्ट कर रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक salman khan ने chiranjeevi की इस फिल्म के लिए कोई फीस भी नहीं ली है। दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं। chiranjeevi ने एक इंटरव्यू में बताया था कि वह और सलमान क्लोज फैमिली फ्रेंड हैं। दोनों की दोस्ती एक एड शूट के दौरान और मजबूत हो गई थी। chiranjeevi ने बताया कि जब वह मुंबई जाते हैं तो सलमान के यहाँ ही रुकते हैं। अब बात करें सलमान के अन्य प्रोजेक्ट्स की तो वह टाइगर 3 में नजर आएंगे, जो कि अप्रैल 2023 में रिलीज होगी। इसके अलावा वह शाहरुख खान स्टारर पठान में भी एक कैमियो रोल में नजर आने वाले हैं। फिलहाल सलमान किसी का भाई किसी की जान और बिग बॉस 16 की शूटिंग में बिजी हैं। इसके बाद वह अनीस बाज़मी की नो एंट्री में एंट्री की शूटिंग का शुरू करेंगे। तो दोस्तों, क्या आपने अभी तक गॉडफादर फिल्म का ट्रेलर देखा और क्या आप इस फिल्म को देखने थिएटर में जाएंगे? हमें ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे channel total box office collection को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।